Hi everyone, welcome back to my channel आज मैं आपको बताने वाल अपने new drawing tablet जो कि एक display वाला tablet है इसको display tablet भी कह सकते हैं, drawing tablet भी कह सकते हैं drawing display भी कह सकते हैं, drawing monitor भी कह सकते हैं So ये XP-Pen का artist 15.6 pro है मैं 7-8 day से यूज कर रहा हूँ और उसको use करने के बाद अब मैं ये review video बनाने वाला हूँ दुबारा मैंने box में रख दिया है ताकि मैं content एक बार दिखा सकूँ सही तरह से कि box में क्या क्या होता है तो पहले मैं आपको content दिखाऊंगा इसमें क्या क्या है box में और उसके बाद यूज करके दिखाऊंगा किस तरह से इसको use कर सकते हैं कैसे इस पर draw कर सकते हैं different software में मैंने जो drawing की है वो भी आपको दिखाऊंगा तो चलो video स्टार्ट करते हैं इसको purchase करने के links में वीडियो के description में डाल दूँगा तो वहां से आप purchase कर सकते हो दोनों links में डाल दूँगा एक xp pen की website का link डाल दूगा और amazon का भी link डाल दूगा अगर आप xp pen की website से purchase करोगे तो उस पे आप मेरा promo code भी एक use कर सकते हो shubam xp उससे आपको 5% additional discount मिल जाएगा इस पे shubam xp screen पर लिखा पास रहेगा वो promo code website पर use होगा इसकी xp pen की website से अगरा पर जैस करते हो वहां पर promo code apply कर सकते हो otherwise अगर आप amazon से पर जैस करने सकते हो आप वहां से भी कर सकते हो मैं link description में डोनों डाल दूगा अब जल्दी से इसको unbox करता हूँ और आपको जल्दी से contents दिखाता हूँ वहले so यह रहा box tablet का और उपर यहां पर इसका एक handle भी बना हुए इसको easily carry करने के लिए यहां पर एक sticker है जिस पे MRP, manufacturing date और address वगारा लिखा हुआ है इस पे MRP 64,999 लिखी है बट online इसकी price काफी कम हो जाएगी online यह approximately 49,900 के आसपास है इसकी price और पीछे इसके features लिखे होंगे यहां पर यहां पर आप देख सकते हो इतर लिखा हो यह Windows और Mac support करता है usable with both left and right hand है यह एक बिश में stand भी होगा इसका यहां पर specifications लिखे हैं तो है detail में active area pressure sensitivity 8192 levels tilt 60 degrees हो सकता जैस मैंने बताया pen इसका passive pen है shortcut keys इसमें 8 है एक roller wheel है मैं दिखाँगा आपको सारा अभी है और यह भी तो मैं जो रीड कर रहा हूं जो बॉक्स पर लिखा है resolution इसका display resolution इसका 1080p है input device USB है resolution इसका 5080 LPI है display color इसका 88% NTSC है और 120% sRGB है so यह सब थी इसकी specifications अब जलती से इसको खोलते हैं box को जैसा कि मैंने पहले पता है मैं already इसको use कर रहा हूं कुछ दिन से so मैंने box में बस इसलिए रख आए ता कि मैं दिखा सको कि किस तरह से packing इसकी आती है इसको रख रग रहते हैं side पे so यह कुछ इस तरह से खुलता है तो यह एक कवर सा है फोम का और यह है टैबलेट इस पर यह प्रोटेक्टिव फिल्म में लगा के रखता हूं जब-जब मैं इसको यूज नहीं करनो उतर जाती है यह ऐसे जब यूज करनो तो इसको उतार देते हैं तो यह मैं दिखाऊंगा अभी यह इसके shortcut keys है फोर यहां पे फोर यहां पे और यह एक roller wheel है जब मैं अभी इसको यूज करके दिखाऊंगा तब आपको अच्छे से पता चलेगा कैसा है यह इसे grip बनी हुई है rubber की ताकि अपने इसे table पर directly place करना हो तो यह हिले नहीं यह रहा इसका stand जिसको हम ऐसे रखके ऐसे रखके इस पर angle पर रखके use कर सकते हैं अ कि इसमें है इसका pen जोकी battery free pen है 8 pen nibs है इसमें extra यहां पर यहां पर इसमें extra nibs दी हुई है देरा इसका pen यहां पर branding हुई XB pen की battery free pen नहीं हो तो काफी अच्छी बात है इसके अलग-अलग यहां पर दिये हुए हैं हम यह वाला यूज करते हैं यूजुली और इसको ऐसे अटाच करके लगा सकते हैं इसकी केबल भी इसी में है इस बॉक्स में है केबल्स दिखा देता हूं मैं तुमकि यूज तो भी करना है यह तो निकाल देते हैं बाहर इस तरह से इसकी केबल है यह SDMI पोर्ट है यह टाइप सी पोर्ट टैबलेट पर कनेक्ट होता है यह वाला लैप्टॉप यह अंप्यूटर पर बाकि यूज वी पोर्ट से एक पॉवर के लिए है जो की चार्जर पर लगेगा दिखा दूम हमें इसको कैसे कनेक्ट करने है एक एक USB के बलोर है इसमें यह भी उस होगी और इसमें है एक विक स्टार्ट गाइड एक क्लोथ है इसको साफ करने के लिए इस पर मेंशन के हुए ड्राइवर डाउनलोड करने के लिंक्स आप सिंपली अगर इस कोड को स्कैन करूगे तो भी आपको मिल जाए कि ड्राइवर से अधर्वाइज यहां पर लिंक लिखा हुए xp pen.com slash download यहां से आप ड्राइवर्स डाउनलोड कर सकते हैं यह है वारंटी कार्ड यह एक थैंक्यू नोट और यह है गलव जो कि हम यूज कर सकते हैं ड्राइंग के टाइम तो यह हैं इसके कंटेंट्स अब मैं आपको बताता हो इसको कनेक्ट कैसे करने इन केबल्स को कनेक्ट कैसे करने हैं सो सबसे पहले मैं स्टैंट रख देता हूं टेबल पर और टेबलेट को इस पर रख देते हैं इसको इस तरह से ओपन करके आप यह सटका के इस तरह से टेबलेट पर प्लेस करना है और टेबलेट को इस पर हम हम इस तरह से रखेंगे ठावाच के तुछ पकृष्टा से तीन तारे हैं और य हम 다प्dar से एक केंट है यह एक टाइब सी पोर्ट है, पॉले हम इसको लगाएंगे टेपलेट ने यहां पर पोर्ट है यह brightness के buttons है और यह power button है tablet का तो एक end हमने लगा दिये tablet में अभी जो बाकी cables है यह वाली तीन इसमें से यह HDMI port है यह जो हमने laptop यह computer पे लगाना ही लगाना है तो इसको हम laptop पे लगाएंगे USB cable इसको भी हम laptop पे लगाएंगे यह दो तारे हमने laptop पे लगानी ही लगानी है इसके लिए जो तीसरी वाय है red वाली इसके लिखा हुआ है connect with power adapter so अगर आपको power adapter यूज़ करके power चाहिए तो हमें जो extra USB cable थी वो इसमें connect करनी है इस तरह से और यह वाला end हमें लगाना है इसमें और इसको हम socket में लगा सकते हैं power के लिए otherwise हम यह भी laptop में अगर हम लगा देंगे directly red वाली cable भी अगर हम यह तीनो directly laptop में लगा देंगे तो फिर हमें यह connect करने की जूर्त नहीं power के लिए so मैं इसी तरह से use करूंगा इसको मैं यह तीनो laptop में लगाऊंगा सब्सक्राइब कर लेता हूं यह HDMI cable लगेगी यहां पर HDMI port में एक USB cable यहां पर इसको ऐसे connect कर देना है अब laptop को करते हैं on फिर tablet को करते हैं on so connect कर दिया laptop से on भी कर दिया laptop अब इसकी मैं यह protective film रिमूफ कर देता हूं और फिर tablet को करते हैं on power button प्रेस करना है यहां से इस पर लिखा जगा XP pen so यह हो गया on इसको मैंने laptop से connect कर दिया तो laptop की second screen इस पर शो हो रही है और first time वैसे जब आप tablet connect करोगे अपने laptop या computer से तो आपको driver इस्टॉल करना पड़ेगा जैसे मैंने पहले बताया था link लिखा हुआ था उस card में जो की box में था XP pen की website से आप driver इस्टॉल कर सकते हो so वो driver कुछ इस तरह से इस्टॉल रहने के बाद ही tablet का software जो है यहां पर इस तरह से इसको चेक कर सकते हो और यहां पर आप सेट कर सकते हो कि इसको आपको कितना आपको रखना है कितना pressure sensitivity आपको soft hard में आपको क्यासा चाहिए so यह आप अपने हिसाब से रख सकते हो मैं पूरा soft रखके फिला यूज कर रहा हूँ यहां पर mouse mode आप change कर सकते हो absolute mode या relative mode जो भी है आपको रखना हो absolute mode पर by default है मैंनी रखा हुआ है उसका लबवा यहांपे है इसकी display settings यहांपे keys की settings और यहांपे active area आप select कर सकते हो भी मैनने full रखा हा यह मतलब पूरा का पूरा यहांप active area है यह आप customize भी कर सकते हो यहां से और यहांपे keys की settings है यह जो Keys side पे हैं इसके यहां पर यहां पर जो Keys हैं उसके functions आप यहां से assign कर सकते हो और यह जो red color का dial बनाओ इसके features आप यहां से assign कर सकते हो So बस यह है इसका software इसको आपको बार बार set करने के जूरुत नहीं है एक बार आप Keys वगर अपने हैं साब से सेट कर लोगे इसके बाद आप चाहिए इसको use ना करो कोई जरुवत नहीं है बट बाद में अगर आपको कोई function सेंज करने हो तो आप इस software से कर सकते हो So अब मैं Photoshop open करता हूँ और Photoshop मैं आपको दिखाता हूँ इसकी जरा pressure sensitivity पहले सबसे पहले अब मैं बिल्कुल हलके हाथों से ड्रॉ कर रहा हूँ अब मैं pressure बढ़ा रहा हूँ आप देख सकते हो pressure sensitivity की यह जो red dial है इस पे आप अलग-लग features assign कर सकते हो जैसे brush का size यहीं से directly increase हो जाता है और यहीं से decrease हो जाता है तो बढ़ा करते हैं brush को brush change करते हैं जड़ा आप इसकी pressure sensitivity देख सकते हो ठीक है और इसका एक और इसमें आप 3 features assign कर सकते हो बैसिकलिए और यहां से मैंने key रख लिए switch करने के लिए functions में इससे आप document को directly zoom out भी कर सकते हो और अगर आपका document zoom में उसको scroll करने है तो आप इसे scroll भी कर सकते हो document को उपर नीचे खुछ बना कर दिखाता हो ता कि पता चले हैं कि मैं scroll कर रहा हूँ तो ऐसे आप scroll भी कर सकते हो document को और यह ज़स्में आप brush का size increase decrease कर सकते हो और zoom in zoom out भी कर सकते हो मैं एक बार आपको pass से भी use करके दिखा देता हूँ ता कि pressure sensitivity आपको अच्छे से बता जल जाए आइस्था आइस्था pressure increase कर रहा हूँ मैं अपना नाम लिखके देखता हूँ जैसा कि मैंने पहले बताया कि मैं 7-8 days से इसको यूज कर रहा हूँ जैसा कि मैंने बताया इलस्ट्रेटर में इसको चेक कर लिया जैसे इलस्ट्रेटर पर मैं अभी रिसेंट्ली ये ड्रॉ कर रहा हूँ यह मैंने इलस्ट्रेटर ओपन किया तो मैं अभी रोई छर्मा का एक काटून स्टाइल में इलस्ट्रेशन कर रहा हूँ सो इलस्ट्रेटर में भी अच्छी तरह से काम कर जाता है टैबलेट और फोटोशॉप में भी कर जाता है मैंने गिंप भी उस किया है paint tool भी उसकिया है तो काफी software's ये support कर लेता है जासा कि मैंने बताया illustrator मैं ये अभी draw कर रहा हूँ complete हो जाएगा जल्दी है तो मैं post कर दूँगा Instagram पे फिलाल ये तो tablet के बारे में video है तो drawing अभी हम नहीं करेंगे बट पीसे अभी recently जो मैंने 2 drawings किया उसमें से एक की मैंने वीडियो भी upload की थी तो वो भी मैं आपको इसमें भी दिखा देता हूँ मैंने किस तरह से इस tablet का यूज करके digital painting बनाई थी recently अभी इस ही digital painting के मैंने आपको वीडियो दिखाई थी इसी tablet पर मैंने ये draw किया था तो बहुत अच्छे से इस पर draw हो पाया था इस tablet पर और आपने देखा होगा वीडियो में कितने अच्छे से मैं draw कर रहा था इसके ये जो red dial है ये मुझे काफी पसंद आया ये मुझे बहुत पसंद आया और इसके pen की अगर हम बात करें तो इसके pen पर भी rubber की grip है जो की काफी अच्छी है एक से जो जो इसका ये pen का जो case था ये जो ये काफी अच्छी quality काहा है ुसके नीचे भी rubber की grip बनी हुई है ताकर ये table पे अच्छा से प्लेस हो जाये और जो इसका ये cap था इसका case का उसके नीचे भी rubber की grip है तो इसको मैंसे place करके पैन इसमें ऐसे रख सकते हैं और ये भी इलता नहीं अपनी जगह से है इसके कुंकि इस रबबर की ग्रिप है तो अच्छा से रहता है ये टेबल पे So ये था मेरा रिव्यू इस ट्राइंग टेबलेट के बारे में और जैसे मैंने पहले बताया है डिस्क्रिप्शन में लिंक से आप रचेस कर सकते हो और जो डिस्काउंट कोड है शुबम xp वो xp pen की वेबसाइट पे किसी भी प्रोड़क्ट पे आप यूज कर सकते हो किसी भी टेबलेट पे सिर्फ इस टेबलेट पे नहीं अधर्वाइस आपको अगर यही टेबलेट पे रचेस करना हो सो आप उस लिंक से पर रचेस कर लेना और डिस्काउंट कोड यूज कर सकते हो जैसे कि मैंने पनी रिसेंट सिदार शुक्रा की डिजिटल पे टेबलेट पे की थी उस तरह से मैं और डिस्टल ड्राइंग्स, पेंटिंग्स, वेक्टर आर्ट, इलस्टरेशन वगरा करूँगा इसी टेबलेट के यूज करके सो वीडियो वो भी आते रहेंगी चनल पे सब्सक्राइब करना जिरुन नहीं किया सब्सक्राइब अभी तक और ये वीडियो को लाइक जरूर करना अगर आपको अच्छा लगा हो कमेंट से मुझे बताना इस टेबलेट के बारे में आपको क्या लगता है मैं मिलता हूँ आप से नेक्स वीडियो में, बाई बाई